हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल KEYOF SUCCESS में। तो दोस्तों, आज मैं Class 12th, अ, चैप्टर का नाम है ठोस अवस्था, सब्जेक्ट है chemistry. ठीक है, तो मैं ठोस अवस्था का जितना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 जो है vvi objective question उसको हम बताने जा रहे हैं। तो आप लोग बिना स्किप किए video में लास्ट तक बने रहें ताकि आपका एक भी क्वेश्चन ना छूटे। सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए बिना देर के हम स्टार्ट करते हैं। और जो भी मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बगल में लगे बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरे ऐसे ही आने वाले हर एक video का अपडेट और नोटिफिकेशन आपके पास सबसे जल्द पहुंच पाए। और जिनको भी Class 12 का और फिजिक, फिजिक्स चैप्टर में, फिजिक्स में जितने भी चैप्टर हैं उनका अगर और भी उन सब्जेक्ट स्टडी मटेरियल चाहिए तो मेरे playlist में जाकर वहाँ से देख सकते हैं और वहाँ पे अपना वो Pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं। और वो टेलीग्राम पे फॉलो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए और वहाँ पे भी हम आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करेंगे बिल्कुल फ्री में। और जितने भी Class 10th के स्टूडेंट हैं वो भी मेरे चैनल पे जाकर वहाँ पे विजिट कर सकते हैं। और क्लास टू, Class 10th का फिजिक्स और chemistry में जितने भी, उम, सभी चैप्टर का मोस्ट vvi top ये इंपॉर्टेंट है, जितना vvi objective question है सारा का सारा वहाँ पे अपलोड किया गया है, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए हम video में स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है कि मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या होती है। मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या होती है 4, 7, 14 या फिर 8। तो इसका हो जाएगा बी यानी कि 7। <clears throat> मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या कितनी होती है? 7 होती है। देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर सेकंड में कि घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वयन संरचना होती है। पहला ऑप्शन है 4, दूसरा ऑप्शन है ऑप्शन बी 6, ऑप्शन सी है 8 और ऑप्शन डी है 12। तो दूसरा का हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि 8। ठीक है, सेकंड का हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 3 देखेंगे कि निम्नलिखित में कौन बेरावादार ठोस है। <coughs> निम्नलिखित में कौन बेरावादार ठोस है? ऑप्शन ए है graphite, quartz glass, option C है क्रोम एलम, ऑप्शन डी है सिलिकॉन कार्बाइड। तो ऑप्शन 3 का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि क्वार्ट्ज ग्लास। ठीक है, सी का हो 3 का हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 4 में देखेंगे कि निम्नलिखित में कौन ऑक्साइड धातु की तरह विद्युतीय गुण दर्शाता है। ठीक है, ये जो 4 ऑप्शन दिया गया है इनमें से कौन सी धातु जो है वो कौन सी ऑक्साइड धातु की तरह विद्युतीय गुण दर्शाता है। S I O two, M G O, S O two S, S O two क्या सॉलिड है, सी आर ओ टू, तो इसमें से हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि एस आई ओ टू। ठीक है, एस आई ओ टू हो जाएगा कैसा, ये जो ऑक्साइड जो है वो धातु की तरह विद्युतीय गुण दर्शाता है। तो फोर्थ का हो जाएगा option A. Question number 5 देखेंगे कि ट्रांजिस्टर्स ट्रांजिस्टर सेलों के निर्माण में प्रयुक्त होने वाले तत्व हैं। ट्रांजिस्टर सेल के निर्माण में प्रयुक्त होने वाले तत्व कौन सी हैं? तो पहला का हो जाएगा, पांचवा का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि एस आई, ठीक है। पांचवा का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि S I silicon. Question number six देखेंगे, डायमंड क्रिस्टल में प्रत्येक कार्बन परमाणु अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा रहता है और इनकी संख्या होती है। ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी है चार, ऑप्शन तीन है, ऑप्शन सी है तीन, ऑप्शन डी है एक। तो सिक्स का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि चार, ठीक है। डायमंड क्रिस्टल में जो प्रत्येक कार्बन परमाणु और फिर कार्बन परमाणु से अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा रहता है उनकी संख्या कितनी होती है? चार होती है। तो सिक्स का हो जाएगा option B. Question number seven देखेंगे कि अंत अंतः केंद्रित घनीय संरचना में उप सहसंयोजक संख्या होती है। कितनी सहसंयोजक संख्या होती है केंद्रित घनीय संरचना में? ऑप्शन ए में है आठ, ऑप्शन बी है सिक्स, ऑप्शन सी है फोर, ऑप्शन डी है बारह। तो सेवेंथ का हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि आठ, ठीक है। सेवेंथ का ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे, कांच होता है सूक्ष्म क्रिस्टलीय ठोस या फिर अतिशीतित द्रव्य या फिर जेल या फिर समाकृतिक मिश्रण। तो जो कांच जो होता है वो कैसा होता है? अतिशीतित द्रव्य होता है, ठीक है। कांच अतिशीतित द्रव्य होता है। तो एट का हो जाएगा option B. Question number nine देखेंगे कि एन ए टू ओ में सोडियम की उप संयोजन सहसंयोजन संख्या है। सोडियम ऑक्साइड में संयोजन की संख्या कितनी होती है? पहला का नाइन, पहला ऑप्शन है सिक्स, ऑप्शन बी है फोर, ऑप्शन सी है एट और ऑप्शन डी है टू। तो नाइन्थ का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि फोर, ठीक है। सोडियम ऑक्साइड में सहसंयोजक की संख्या होती है चार, तो नाइन्थ का हो जाएगा ऑप्शन बी सही। क्वेश्चन टेन देखेंगे कि सी एस सी एल की क्रिस्टल संरचना है, S C C, F C C, B C C या फिर इनमें से कोई नहीं। तो टेंथ का हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि बी सी सी, ठीक है। C S C, C S C L की क्रिस्टल संरचना क्या कैसी होती है? बी सी सी। तो टेंथ का हो जाएगा सी। इलेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि एफ सी सी एक जलक में कितने परमाणु होते हैं? एफ सी सी एक जलक में कितने परमाणु होते हैं? तो इसका ऑप्शन, पहला ऑप्शन है एक, दूसरा ऑप्शन है दो, ऑप्शन सी है तीन, ऑप्शन डी है चार। तो इलेवेंथ का हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कि चार, ठीक है। एफ सी सी एक जलक में चार परमाणु होते हैं, तो इलेवेंथ का हो जाएगा ऑप्शन डी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे कि निम्नलिखित में किसमें फ्रैंकल दोष पाया जाता है? फ्रैंकल दोष किसमें पाया जाता है? आर बी सी एल में, सी एस सी एल में, ए जी बी आर में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो फ्रैंकल दोष पाया जाता है वो हो जाएगा ए जी बी आर में, ठीक है। ए जी बी आर में फ्रैंकल दोष पाया जाता है। तो बारह का हो जाएगा ऑप्शन सी सही आंसर।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह कि सोडियम क्लोराइड का जालक क्या है। ठीक है, सोडियम क्लोराइड का जालक क्या है? ऑप्शन ए में है षटकोणीय, बी में है अष्टफलकीय, ऑप्शन सी है चतुष्फलकीय, ऑप्शन डी है वर्ग समतलीय। तो इसका हो जाएगा तेरह का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि अष्टफलकीय होता है। ठीक है, सोडियम क्लोराइड का जालक अष्टफलकीय होता है। और सोडियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र क्या है ये हमें बताइएगा कमेंट बॉक्स में। ठीक है कि सोडियम क्लोराइड को हम कैसे केमिकल फार्मूला है उसका यूज करते हैं सोडियम क्लोराइड का, इसका हमें जवाब दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। तो तेरह का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि अष्टफलकीय। चलिए आगे देखते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन कि सी सिक्स एच सिक्स कैसा पदार्थ है और सी सिक्स एच सिक्स है क्या। ठीक है, सी सिक्स एच सिक्स जो है रासायनिक सूत्र ये किसका सूत्र है, ये हमें कमेंट बॉक्स में ये भी बताइएगा कि किसका सूत्र है। हम ये पहले भी बता चुके हैं, class 10th में भी आप लोग पढ़े होंगे सी सिक्स एच सिक्स जो है वो किसका सूत्र है। तो सी सिक्स एच सिक्स जो है वो कैसा पदार्थ है, अचुंबकीय है, लौह चुंबकीय, प्रतिचुंबकीय या इनमें से कोई नहीं। तो चौदह का हो जाएगा ऑप्शन सी यानी प्रतिचुंबकीय है। ठीक है, सी सिक्स एच सिक्स जो है वो प्रतिचुंबकीय पदार्थ है। तो चौदह का ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे कि एक क्रिस्टल में कितने प्रकार के जलक संभव है। एक क्रिस्टल में कितने प्रकार के जलक संभव है? ऑप्शन ए है तेईस, ऑप्शन बी है सात, ऑप्शन सी है दो सौ तीस, ऑप्शन डी है चौदह। तो पंद्रह का हो जाएगा ऑप्शन सही हो जाएगा चौदह। ठीक है, एक क्रिस्टल में चौदह प्रकार के जलक संभव हो सकते हैं। पंद्रह का हो जाएगा ऑप्शन डी सही। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि ठोस क्षारीय धातु हेलाइडों का रंग किसके कारण होता है? ठीक है, ठोस क्षारीय धातु में हेलाइडों का रंग किसके कारण होता है? ऑप्शन ए है एफ केंद्रों के कारण, ऑप्शन बी शॉटकी दोष के कारण, ऑप्शन सी फ्रैंकल दोष के कारण और ऑप्शन डी अंतरकाशीय स्थानों के कारण। तो सोलह का ऑप्शन ए हो जाएगा यानी कि एफ केंद्रों के कारण। ठीक है, सोलह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एफ केंद्रों के कारण जो है वो ठोस क्षारीय धातु का हेलाइडों का रंग होता है एफ केंद्रों के कारण। तो सोलह का ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा आयनिक क्रिस्टल का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा आयनिक क्रिस्टल का उदाहरण है? N A two S O four, option B है में सी, ऑप्शन सी में है ग्रेफाइट, ऑप्शन डी में है पी फोर ओ टेन। तो सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि N A two S O four. ठीक है, N A two S O four जो है वो आयनिक क्रिस्टल का उदाहरण है। तो सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन ए सही आंसर। क्वेश्चन नंबर अठारह देखेंगे कि निम्नलिखित में से किस धातु का समन्वय संख्या समन्वय संख्या नौ होती है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस धातु का समन्वय संख्या नौ होती है? तो अठारह का हो जाएगा ऑप्शन ए में है के, ऑप्शन बी में है एफ ई, ऑप्शन सी में है जेड एन, ऑप्शन डी में है ए यू. तो अठारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि के, पोटेशियम। ठीक है, पोटेशियम धातु समन्वय संख्या नौ होती है। अठारह का हो जाएगा ऑप्शन ए सही आंसर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे कि एफ सी सी एकल सेल, एफ सी सी एकक सेल की संकुलन क्षमता होती है।
ऑप्शन ए में है फोर्टी चौवन परसेंट, ऑप्शन बी सौ चौंसठ परसेंट, ऑप्शन सी चौहत्तर परसेंट, ऑप्शन डी चौरासी परसेंट। तो उन्नीस का हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि चौरासी चौहत्तर परसेंट। एफ सी सी जो सेल की संकुलन क्षमता होती है वो चौहत्तर परसेंट होती है। तो उन्नीस का हो जाएगा ऑप्शन सी रही सही आंसर। ऑप्शन बी में है बी सी सी एक एकक सेल की संकुलन क्षमता क्या होती है। ये तो एफ सी सी का हो गया है, बी सी सी का क्या होती है? तो बी सी सी का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि अड़सठ परसेंट। एफ सी सी का कितना होता है चौहत्तर और बी सी सी का अड़सठ परसेंट। याद रखिएगा इसमें कंफ्यूजन नहीं होने वाला है, ठीक है। एफ सी सी में चौहत्तर परसेंट और बी सी सी में अड़सठ परसेंट। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस कि फ्रेंकल तथा शॉटकी दोष होते हैं, नाभिकीय दोष, क्रिस्टल दोष, परमाणु दोष या फिर अणु दोष। तो फ्रेंकल तथा शॉटकी दोष जो होते हैं वो होते हैं परमाणु दोष, ठीक है। इक्कीस का ऑप्शन हो जाएगा सी सही आंसर, ठीक है। इक्कीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर बाईस देखेंगे कि फलक केंद्रीय फलक केंद्रित घनीय जालक में एक एकक कोष्ठिका में परमाणुओं की संख्या होगी दो, चार, तीन या फिर पाँच। तो बाईस का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि चार, ठीक है। कितनी संख्या होगी परमाणुओं की संख्या कितनी होगी इसमें चार। तो बाईस का ऑप्शन बी हो जाएगा सही। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, शॉटकी दोष के कारण ठोस का घनत्व बढ़ जाता है, घट जाता है, शून्य हो जाता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो शॉटकी दोष के कारण जो है वो ठोस का घनत्व क्या हो जाता है, घट जाता है, ठीक है। यहाँ पे घाट लिखा गया, गलती टाइप हो गया, यहाँ पे क्या हो जाएगा, घट जाता है। तो तेईस का हो जाएगा ऑप्शन बी सही आंसर। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की बीसीसी इकाई सेल में मुक्त खाली जगह का प्रतिशत है। बीसीसी इकाई सेल में मुक्त खाली जगह का प्रतिशत कितना है? बत्तीस प्रतिशत, चौंतीस प्रतिशत, अट्ठाईस प्रतिशत या फिर तीस प्रतिशत। तो चौबीस का हो जाएगा इसमें ए यानी कि बहत्तर प्रतिशत, ठीक है। बीसीसी इकाई सेल में यहाँ पे क्या था, खाली जगह, और यहाँ पे क्या था, बीसीसी एकल सेल की संकुलन क्षमता अठहत्तर परसेंट है, ठीक है। यहाँ पे क्या था, संकुलन क्षमता था, और यहाँ पे क्या है, खाली जगह की प्रतिशत निकालना था। तो प्रतिशत खाली जगह का प्रतिशत कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा सी चौबीस का, सॉरी चौबीस का ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा यानी थर्टी टू परसेंट। आगे देखते हैं लास्ट क्वेश्चन है पच्चीस नंबर क्वेश्चन की हफ संचारण संरचना में पैकिंग प्रभाव होता है। ऑप्शन ए है zero point sixty eight, option B है zero point seventy four, option C है zero point five four, option D है जीरो पॉइंट फाइव जीरो। तो पच्चीस का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि जीरो पॉइंट सेवन फोर, ठीक है। पच्चीस का ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी यानी जीरो पॉइंट सेवन फोर हो जाएगा।
तो अगर video अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि उन लोग का भी अच्छे से तैयारी हो सके Class 12th का। और मेरे चैनल पर जो भी हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बगल में बले लगे बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरा हर एक video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। और जो भी और भी मतलब प्ले video को देखना चाहते हैं और भी जितने भी भी आई हैं फिजिक्स चैप्टर में, वो सारा का सारा अपलोड किया गया है मेरे चैनल पे। तो वहाँ से आप लोग playlist में खोल कर देख सकते हैं। playlist बना हुआ Class 12th science से, ठीक है। playlist का नाम है Class 12th science। वहाँ पे आप लोग जाकर देखिए, वहाँ पे फिजिक्स में जितना भी vvi objective question है सारा वहाँ पे अपलोड है और उसका Pdf भी मिल जाएगा उसके डिस्क्रिप्शन में। जिस जो भी जो भी video खोलेंगे उसके डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा Pdf का, वहाँ से आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं।